नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको इस मैच से रिलेटेड हर एक प्लेयर का recent form, pitch report, head to head record, venue record सब कुछ आपको यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ, जिसके मदद से आप ना से स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए इस वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखेगा और चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सब कुछ मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए telegram channel के साथ जुड़ना भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। शुरुआत करते हैं श्रीलंका और वेस्ट इंडीज़ के बीच में super sixes ICC ODI world cup qualifier की मैच प्रेडिक्शन जो खेला जाने वाला है सेवन जुलाई बारह बजकर तीस मिनट पर। कहाँ पर? हरारे स्पोर्ट्स क्लब हरारे पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। जनरली यहाँ पर जो पिच रहता है ना, वो बैटिंग पैराडाइज विकेट रहता है, पिच थोड़ा हार्ड पिच रहता है, इसलिए पेस और बाउंस आपको देखने को मिल जाएगा। पिछले कुछ मैच का स्कोर कार्ड देख के आपको पिच के बारे में लगभग समझ में आ जाएगा। पिछला जो मैच खेला गया था ओमान और वेस्ट इंडीज़ के बीच में, उस मैच में ओमान ने पहले बैटिंग करते हुए 221 किया था और वेस्ट इंडीज़ ने वो रन चेज कर दिया था। उस मैच में पेसर के खाते में टोटल सात विकेट और स्पिनर के खाते में सिर्फ एक विकेट। फिर से यहाँ पर नीदरलैंड्स और ओमान के बीच में जो मैच खेला गया था, उस मैच में नीदरलैंड्स ने पहले बैटिंग करते हुए 362 मार दिया था और ओमान ने वो रन चेस नहीं कर पाया। और उस मैच में पेसर के खाते में टोटल आठ विकेट और स्पिनर के खाते में सिर्फ चार विकेट है। फिर से यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ और स्कॉटलैंड के बीच में जो मैच खेला गया था, वो मैच बहुत ही अनएक्सपेक्टेड मैच था। वेस्ट इंडीज़ का टीम पूरा कोलैप्स कर गया था और स्कॉटलैंड ने वो रन आसानी से चेज करते हुए वो मैच अपने नाम कर लिया था। उस मैच में पेसर के खाते में टोटल आठ विकेट और स्पिनर के खाते में पाँच विकेट। फिर से यहाँ पर जिम्बाब्वे और यूएसए के बीच में जो मैच खेला गया था, उस मैच में जिम्बाब्वे ने काफ़ी अच्छा बैटिंग किया था और 408 रन मार दिया था और ये पहाड़ जैसा टोटल चेजिंग करते हुए यूएसए ने 104 रन के अंदर पूरा कोलैप्स कर गया था। उस मैच में पेसर के खाते में टोटल नाइन विकेट और स्पिनर के खाते में टोटल चार विकेट। फिर से यहाँ पर जिम्बाब्वे और वेस्ट इंडीज़ के बीच में जो मैच खेला गया था, उस मैच में भी आप देख सकते हो ऑलमोस्ट डिसेंट स्कोरिंग हुआ। और यहाँ पर वेस्ट इंडीज़ और नेपाल के बीच में जो मैच खेला गया था, उस मैच में भी आप देख सकते हो डिसेंट स्कोरिंग किया। मतलब आपको यहाँ पर डिसेंट स्कोर देखने को मिल जाएगा अगर बैट्समैन खुद से कुछ गलती ना करे तो। यहाँ पर आपको 300 प्लस रन देखने को मिल जाएगा और पेसर को ही ज़्यादा एडवांटेज मिलने वाला है एज कंपेयर टू स्पिनर। लेकिन स्पिनर भी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि खास करके श्रीलंका का जो स्पिनर है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। और दूसरी तरफ वेस्ट इंडीज़ का जो बैट्समैन है वो स्पिनर के आगे भयंकर स्ट्रगल करता है। ये प्लेयर बैटल आपको देखने को मिल जाएगा, श्रीलंका का स्पिनर वर्सेस वेस्ट इंडीज़ का बैटर, ये भयंकर प्लेयर बैटल आपको देखने को मिल जाएगा। आप देख लेते हैं श्रीलंका की possible playing eleven with recent form, with head to head record, with venue record. Pathum Nissanka के साथ आपको दिमुथ करुणारत्न को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। पाथुम निशंका का ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो पिछले मैच में सेंचुरी मारा था और एक दो मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट हर मैच में डिसेंट स्कोरिंग किया। यहाँ पर जीरो को छोड़ दीजिए और यहाँ पर 20 रन को आप छोड़ दीजिए, ऑलमोस्ट हर मैच में डिसेंट स्कोरिंग किया है। और ओडीआई में 32 मैच में 39 की एवरेज है। रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेहतर है, इंपॉर्टेंट भी हो सकता है। उसके बाद आपको दिमुथ करुणारत्न को देखने को मिल जाएगा, सिर्फ एक मैच में फ्लॉप हो गया था, ऑलमोस्ट हर मैच में डिसेंट स्कोरिंग किया है ये भी, और इसके नाम भी इस सीरीज में एक सेंचुरी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक आज भी होने वाला है। उसके बाद नंबर तीन पर आपको कुशल मेंडिस को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, लेकिन अभी तक कुछ खास नहीं कर पाया। हालांकि ये बहुत ही बड़ा प्लेयर है, लेकिन अभी तक उस तरीके का परफॉर्मेंस नहीं निकल गया। नंबर चार पर आपको समर विक्रम को देखने को मिल जाएगा। अगर श्रीलंका का टीम पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में समर विक्रम मस्ट पिक होने वाले। नंबर पाँच पर आपको चरित असलंका को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, ज़्यादातर इसको बैटिंग नहीं मिलता है। अगर श्रीलंका का टीम पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप चरित असलंका को पिक कर सकते हो, क्योंकि चेसिंग में इसको most of the time batting नहीं मिलता है और आप इसको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। धनंजय डी सिल्वा इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है। मैं आपको पहले ही बोला था वेस्ट इंडीज़ का जो टीम है ये स्पिनर के आगे स्ट्रगल करता है और धनंजय डी सिल्वा काफ़ी अच्छा बॉलर है, इंपॉर्टेंट होने वाला है। दसुन सनाका इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि मैं आपको पहले मैच से ही बोल के आ रहा हूँ, श्रीलंका दो पेसर के साथ खेल रहा है और थर्ड पेसर के रूप में दर्शुन सनाका मतलब अच्छा खासा ओवर बॉलिंग कर सकता है और ओपोनेंट का जो टीम है वो दसुन सनाका को टारगेट करने वाला है, जिसके चलते हुए दसुन सनाका को विकेट भी मिल जाता है। और ये सब कुछ मैं आपको बोल दिया। फिलहाल अगर आप चाहो तो दसुन सनाका को पिक कर सकते हो। हसरंगा के बारे में मैं आपको क्या ही बोलूँ, विकेट टेकिंग बॉलर है और मुझे लगता है आज शायद हसरंगा को ड्रॉप कर दिया जाएगा क्योंकि श्रीलंका ऑलरेडी क्वालिफाई और हसरंगा को शायद इस मैच में रेस दिया जाएगा। सो एक आधा चेंज हो सकता है, वो मैं फाइनल आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म कर दूंगा। फिलहाल आप हसरंगा को पकड़ के चल सकते हो, रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेहतर है, इस पर मैं बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। महेश सक्सेना बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, इसका रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है और मैं आपको पहले ही बोला था वेस्ट इंडीज़ का जो टीम है स्पिनर के आगे स्ट्रगल कर सकते हैं और आज तीक्षणा बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। उसके बाद आपको मधुशंका को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है। इस सीरीज में दो मैच में चार विकेट चटका दिया, पिछले मैच में तीन विकेट चटका दिया था। उसके बाद आपको माथीसा पाथिराना को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है। एक मैच खेला और पिछले मैच में दो विकेट चटका दिया था और आईपीएल में भी काफ़ी अच्छा फॉर्म दिखाया था। पाथिराना को आप टीम में ज़रूर पिक कर सकते हो, खास करके श्रीलंका का टीम अगर पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो मधुशंका के साथ आपको दर्शन सनाका को देखने को मिल जाएगा। डेथ में पाथिराना के साथ आपको मधुशंका को देखने को मिल जाएगा। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं वेस्ट इंडीज के possible playing eleven with recent form with head to head record with venue record. Johnson Charles के साथ आपको ब्रैंडन किंग को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा, लेकिन शायद इस मैच में चार्ल्स को ड्रॉप कर दिया जाएगा क्योंकि चार्ल्स का रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेकार चल रहा है। मैं आपको पहले ही बोला था।
चार्ल्स बहुत ही हिट और मिस टाइप का प्लेयर है, जब चलता है तो आपको ये बड़ा स्कोर मार के दे सकता है, नहीं तो आपको एकदम डुबा के जा सकते हैं। आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, यहाँ पर सारे के सारे मैच में सिंगल डिजिट, और जहाँ पर स्कोरिंग किया तब वहाँ पर हाफ सेंचुरी मार दिया, यहाँ पर 54, यहाँ पर 66। तो बहुत ही रिक्सी प्लेयर है, क्योंकि ये एक तो है ओडीआई का ओपनिंग बैट्समैन, ऊपर से ये आते ही हिटिंग करने लग जाता है। तो जैसे कि टी टेन में होता है, टी टेन में क्या होता है ना, आते ही हिटिंग करने लग जाता है, उस तरीके का इसका आ, मतलब बैटिंग परफॉर्मेंस है। सो होगा ही उस तरीके का परफॉर्मेंस सबको देखने को मिला। फिलहाल ब्रेंडन किंग बहुत ही इंपॉर्टेंट किंग होने वाला है। पिछले मैच में सेंचुरी मारा था और ऑलमोस्ट हर मैच में डिसेंट स्कोरिंग किया। वेस्ट इंडीज़ की तरफ से कुछ बैट्समैन खास नहीं किया, लेकिन ब्रेंडन किंग ठीक ठाक किया था। 41 की एवरेज है इस सीरीज में, छः मैच में 250 किया था। नंबर तीन पर आपको कैरसी कार्तिक को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, पिछले मैच में ट्वेंटी नाइन किया था। सायो बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, ये कंसिस्टेंसी आपको स्कोरिंग करते हुए दे सकते हैं और कीपिंग से भी कुछ कैचिंग और स्टंपिंग वगैरह से आपको पॉइंट दे सकता है, इसलिए साई होप बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। सिर्फ एक मैच में यहाँ पर तेरह को छोड़ दीजिए, ऑलमोस्ट हर मैच पे डिसेंट स्कोरिंग किया। उसके बाद आपको निकलास पुरान को देखने का मिल जाएगा, ये भी ठीक ठाक स्कोरिंग करते हुए आपको दे सकते हैं। रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है। अगर वेस्ट इंडीज़ की टीम पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में निकलास पुरान मस्ट पिक होने वाले है। काइले मायस को आप पिक कर सकते हो क्योंकि ये भी थर्ड पेसर के रूप में खेल सकते हैं और पिछले मैच में शायद नाइन ओवर बॉलिंग किया था, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है और दो विकेट भी चटका लिया और ज़रूरत पड़ने में आपको ये हिटिंग भी करके दे सकते हैं। उसके बाद आपको केविन सिंक्लियर को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, उतना कुछ खास नहीं है, ऑलमोस्ट हर मैच में एक आधा विकेट चटका लिया और बैटिंग से भी आपको कोई योगदान दे सकते हैं। रोमारियो शेफर्ड इंपॉर्टेंट भी हो सकते हैं, खास करके बॉलिंग से आपको ये विकेट चटकाते हुए दे सकते हैं। पिछले मैच में तीन विकेट चटका दिया। आकिल हुसैन का भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है। उसके बाद आपको रोस्टन चेस को देखने को मिल जाएगा, ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है। उसके बाद आपको कीमो पॉल को देखने को मिल जाएगा, पिछले मैच में विकेट लेस गया था लेकिन ये ऑलमोस्ट हर मैच में ठीक ठाक विकेट चटकाता है और ये बैटिंग में भी आपको कोई योगदान दे सकता है। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो काइले मायस के साथ आपको रोमारियो शेफर्ड को देखने को मिल जाएगा। डेथ में कीमो पॉल के साथ आपको काइले मायस और रोमारियो शेफर्ड भी कुछ ओवर लेके आ सकते हैं। इस मैच में मुझे लगता है शायद रोमन पावेल को मौका मिल सकता है। रोमन पावेल अगर खेलता है तो इंपॉर्टेंट भी हो सकता है। इसी तरीके से कुछ और प्लेयर का भी नाम है, अगर खेलता है तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको निकलास पुरान को देखने को मिल जाएगा, सायोब को देखने को मिल जाएगा और कुशल मेंडिस को आपको देखने को मिल जाएगा। वेस्ट इंडीज़ की टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप निकलास पुरान को पिक कर सकते हो। श्रीलंका का टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप सामर विक्रम को पिक कर सकते हो। ये कुछ कंडीशन वाइज इन दोनों प्लेयर को आप रोटेट कर सकते हो। फिलहाल मैं निकलास पुरन के साथ जा रहा हूँ और साई होप इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। कुशल मेंडिस भी इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बैट्समैन है। हालांकि फॉर्म एक मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया, लेकिन ये कीपिंग से भी आपको कुछ पॉइंट देने वाले हैं और आज बैटिंग से भी आपको कुछ ना कुछ रन मार के दे सकते हैं। और वेस्ट इंडीज़ का टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप पूरन को पिक कर सकते हो और श्रीलंका का टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप सामर विक्रम को पिक कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से करुणारत्ना इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं, पाथुम निशंका इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं, ब्रैंडन किंग मस्ट पिक होने वाले हैं और जॉनसन चार्ल्स के बारे में मैं आपको बोल दिया ये क्या करने वाला है इसको खुद भी पता नहीं है और शायद इस मैच में इसको ड्रॉप कर दिया जाएगा। चरित असलंका को आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। दर्शन सनंका के बारे में मैं आपको बोल दिया, बॉलिंग से आपको ये मतलब ठीक ठाक पॉइंट दे सकता है, फोर्टी या फिफ्टी तक पॉइंट आपको दे सकता है। बैटिंग का थोड़ा डाउटफुल है, हालांकि इस मैच में प्रमोशन हो सकता है, एक आधा चेंज हो सकता है, श्रीलंका कर सकता है। सो फिलहाल मैं आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म कर दूंगा। फिलहाल आप दर्शन सनका को ग्रैंड लीग में ट्राई करना। ऑलराउंडर सेक्शन से विंदु हसरंगा अगर खेलते हैं तो मस्ट पिक होने वाले। आप धनंजय डी सिल्वा के साथ भी जा सकते हो, रोशनन चेस इंपॉर्टेंट हो सकता है, ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों सबको परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। काइले मायस बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं और रोमारियो शेफर्ड मस्ट पिक होने वाले हैं। बॉलिंग सेक्शन से आप कीमो बॉल को पिक कर सकते हो, खास करके वेस्ट इंडीज़ की टीम अगर पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में महेश तीक्षणा मस्ट पिक होने वाले हैं, क्योंकि मैं आपको पहले ही बोला था वेस्ट इंडीज़ का जो टीम है स्पिनर के आगे स्ट्रगल करता है और महेश तीक्षणा के आगे स्ट्रगल करने वाला है और इसका रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी बढ़िया है। आखिल हुसैन को अगर आप चाहो तो पिक कर सकते हो। श्रीलंका का टीम अगर पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में अब मथिसा पथिराना के साथ जा सकते हो, तब उस कंडीशन में अब रोमारियो शेफर्ड को ड्रॉप कर सकते हो और मधुशंका मस्ट पिक होने वाला है। कंडीशन कैसी भी हो मधुशंका आपकी टीम में होना ही चाहिए और सिंक्लेयर को आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। फिलहाल मैं मधुशंका के साथ ही जा रहा हूँ। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें, अगर हसरंगा खेलते हैं तो आप इसको आंख बंद करके कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। अब महेश तीक्षणा को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, अब सायोब को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। ऑलमोस्ट ये हर मैच में डिसेंट स्कोरिंग करता है और आप पार्थुम निशंका को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।